अब प्रालतना करते हुए ये लड़की वही सोजाती है, तो युवा भिख्षू इसे एक चादर उडा देता है, ये भिख्षू इस लड़की के चहरे को देखकर इसे टच करने लगता है, जिस कारण ये लड़की जग जाती है और इस भिख्षू को एक थपड मार देती है, युवा भिख्षू को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और ये फॉरण बुद्ध भगवान के सामने घुट में टेक कर पश्चाताप करने लगता है भिख्षू को ऐसे देखकर लड़की को एहसास होता है कि उसने काफी कठोर व्यवार किया है उतने में ही टेंपल में भिख्षू के गुरू आ जाते हैं जिनें देखकर वो लड़की चुपचाप वहाँ से चली जाती है कुछ दिनों तक साथ रहने के बाद उस लड़की और भिख्षू के रिष्टे में धीरे-धीरे काफी सुधार आ जाता है ये दोनों अकसर एक साथ छोटी नाव में घुमने भी जाने लगते है लड़की की सुन्दरता को देखकर भिख्षू उसकी और आकरशित होने लगता है ये इस लड़की में इतना खो जाता है कि बिना देखे एक चटान से निचे उतरने लगता है और उठकर लड़की के चेहरे को छूने लगता है जिससे ये लड़की गुसे में भिख्षू को नदी में धखेल देती है लेकिन वास्तव में इस लड़की के अंदर भी भिख्षू के प्रती एक अलग सी फिलिंग्स जाग चुकी होती है इस लड़की की बिमारी ठीक हो सके इसके लिए इसे हर रोज हरबल दवाई पीनी पड़ती है जिन दवाओं को भिख्षू खुद अपने हाथों से तयार करके उसे देता है क्योंकि ये दवा काफी करवी है जिसकारण ये लड़की दवा को पीते ही अजीब सा फेस बनाने लगती है इस लड़की को करवी दवा को पीते देख भिख्षू को उसके लिए काफी बुरा लगता है सब्सक्राइब फॉर नेक्स्ट पाथ